गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ाई से प्रतियोगिता तक की इस वीडियो के अंतर्गत जंतुओं में समन्वयन के विषय में जानेंगे। हमारे शरीर की जितनी भी क्रियाएँ होती हैं वे सब एक दूसरे से समृद्ध होती हैं, यानी कि उनका आपस में तालमेल होता है और उचित समायोजन होता है। इसे समन्वयन कहते हैं। जैसे गर्म वस्तु को छूने पे जब हमारा हाथ जलने लगता है तो वह तुरंत ही वापस लौट आता है। जंतुओं में समन्वयन स्थापित करने का कार्य दो तंत्रों द्वारा होता है, एक होता है तंत्रिका तंत्र और एक होता है अंतःस्रावी ग्रंथियां। तंत्रिका तंत्र वह तंत्र है जो सोचने, समझने और स्मरण रखने के साथ ही शरीर के विभिन्न अंगों के कार्यों में समन्वयन या संतुलन स्थापित करता है। ये तीन भाग होते हैं इसके, एक होता है मस्तिष्क, रीढ़ रज्जु और तंत्रिकाएं। मस्तिष्क एक कोमल और महत्वपूर्ण अंग है जो कपाल से सुरक्षित है और ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण मस्तिष्क के द्वारा होता है, जैसे सुगंध, श्रवण, रंगों का नियंत्रण। और इसके कई भाग होते हैं, जैसे कि ये देखिए तीन भाग इसमें दिखाए गए हैं। मानव मस्तिष्क को अन्य जंतुओं की तुलना में श्रेष्ठ माना गया है क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा तर्क शक्ति का विकास होता है कि हम लोगों के जो दिमाग है उसमें सोचने और समझने और प्रश्न पूछने की जो क्षमता है वो अन्य जानवरों से अधिक है। मस्तिष्क के बाद महत्वपूर्ण भाग होता है रीढ़ रज्जु। रस्सी के रूप में होने के कारण इसको रंजू कहा जाता है, रीढ़ रंजू। मस्तिष्क का जो पिछला भाग होता है वो बेलनाकार और खोखली रचना में परिवर्तित हो जाता है और ये रीढ़ रंजू जो होता है वो रीढ़ की हड्डी जो हमारे पीठ में मध्य में होती है उसमें सुरक्षित होती है और इसमें अनेक तंत्रिकाएं निकलती हैं। अब बात आती है तंत्रिकाओं की। किसी जीव के शरीर में तंत्रिकाएं ऐसे रेशों को कहते हैं जिसके द्वारा शरीर के एक स्थान से दूसरे स्थान तक संकेतों को भेजा जाता है और अंग्रेजी में तंत्रिकाओं को कहते हैं नर्व, और इस पूरे सिस्टम को इसलिए कहते हैं नर्व, नर्वस सिस्टम। और मनुष्य शरीर में तंत्रिकाएं शरीर के लगभग हर भाग को शरीर या मेरुदंड से जोड़ती हैं और इनको आपस में संपर्क में रखती हैं। यदि हमें हाथ को हिलाना होगा तो मस्तिष्क नर्व के द्वारा यानी कि तंत्रिका के द्वारा हाथ को हिलाने के लिए संदेश दे देगा। इसी प्रकार जैसे ही आंखों पे कोई छवि पड़ती है तो तंत्रिका जो भी आँखों में छवि पड़ी है उसके संकेत दिमाग तक ले जाता है और दिमाग जो उसमें स्टोर जो मेमोरी होती है, जो उसमें पहले से भरी हुई मेमोरी है, उसके द्वारा वो उस छवि को पहचान लेता है कि ये किस, किसकी छवि है। तंत्रिकाओं के अलावा अंतःस्रावी ग्रंथियां भी शरीर की क्रियाओं को नियंत्रित करती हैं। ये ग्रंथियां हमारे शरीर में रासायनिक पदार्थों को छोड़ती है जिसे हार्मोन्स कहते हैं। ये हार्मोन्स रक्त के द्वारा पूरे शरीर में संचारित होता है और यह हार्मोन्स एक तरीके से रासायनिक संदेश वाहक की तरह सभी अंगों को की कोशिकाओं तक पहुंच जाता है और उनकी क्रियाओं को प्रेरित करता है। जैसे अभिवक्र ग्रंथि में निकलने वाला हार्मोन्स यदि की मात्रा यदि बढ़ जाए तो हमें क्रोध और उत्तेजना अधिक होने लगती है। कुछ प्रमुख ग्रंथियां उनके हार्मोन्स तथा कार्य की सूची नीचे दी गई है। जैसे पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन्स निकलते हैं जो शरीर की वृद्धि कराते हैं और उसकी कमी से बच्चों की वृद्धि रुक जाती है। दूसरा है थायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन्स निकलता है जिसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है। अगला है थायरा पैराथायराइड। पैराथायराइड से पैराथार्मोन हार्मोन्स निकलता है जो रक्त में कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा को नियंत्रित करता है। अगला है अधिवृक्क ग्रंथि। अधिवृक्क ग्रंथि से एड्रीनेलिन हार्मोन्स निकलता है जो क्रोध और चिंता एवं उत्तेजना की अपेक्षा में तनाव का संयोजन करता है। इसके आगे अग्नाशय ग्रंथि। अग्नाशय ग्रंथि से इंसुलिन हार्मोन्स निकलता है जो रक्त में शुगर की मात्रा को नियंत्रित करता है। उसकी कमी से मधुमेह रोग होने की संभावना रहती है। अगली ग्रंथि है वृषण। वृषण ग्रंथि से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स निकलता है जो शुक्राणुओं के निर्माण को नियंत्रित करता है। अगली ग्रंथि है अंडाशय। इससे एस्ट्रोजन नाम का हार्मोन्स निकलता है जो कि अंडाणु के निर्माण को नियंत्रित करता है। जिस प्रकार जंतुओं के अंदर हार्मोन्स ग्रंथि होती है, उसी प्रकार पौधों के अंदर भी हार्मोन्स ग्रंथियां होती हैं। उनके अंदर तंत्रिका तंत्र नहीं पाया जाता है, लेकिन हार्मोन्स ग्रंथि होती है जो कि निम्न प्रकार से हैं।
पहली पादप हार्मोन्स है ऑक्सिन, यह कोशिकाओं को दीर्घीकरण करता है। दूसरा जिब्रेलिन, जिब्रेलिन अंगूरों के आकार तथा उसके गुच्छों की लंबाई बढ़ाने में सहयोग करता है। अगला साइटोकाइनिन, यह कोशिका के विभाजन को प्रेरित करता है। अगला है एब्सिसिक अम्ल, यह रंध्रों को बंद करके बाष्पोत्सर्जन को संचालित करने में मदद करता है तथा पत्तों के झड़ने में भी सहयोग करता है। और अंतिम है एथिलीन, यह कच्चे फलों जैसे केला, आम, संतरों को शीघ्र पकने में सहायता करता है। आशा करते हैं आपको ये समझ में आए होंगे। धन्यवाद।